रविवार 26 फरवरी को सीबीआई द्वारा आठ घंटे की लंबी पूछताछ के बाद दिल्ली सरकार के उप मुख्यमंत्री manish sisodiya को गिरफ्तार किया गया था। सीबीआई की गिरफ्त में आए मनीष सिसोदिया ने मंगलवार को मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। दरअसल सोमवार को सीबीआई ने कोर्ट में उन्हें पेश कर पाँच दिन की रिमांड हासिल कर ली थी। सीबीआई की इस कार्यवाही के खिलाफ मनीष सिसोदिया ने सुप्रीम कोर्ट की शरण ली थी, लेकिन वहां से झटका लगने के बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया। मनीष सिसोदिया दिल्ली सरकार के 33 विभागों में से 18 विभागों के मंत्री थे। दोस्तों, इस वीडियो के जरिए हम जानेंगे कि कौन है मनीष सिसोदिया, जो आम आदमी पार्टी के दूसरे सबसे बड़े कद्दावर नेता माने जाते हैं। दोस्तों, मनीष सिसोदिया को पार्टी का प्रमुख रणनीतिकार माना जाता है। आम आदमी पार्टी के गठन के बाद पार्टी में कई बार विवाद हुआ, कई लोग आए और गए, लेकिन मनीष सिसोदिया ने केजरीवाल का साथ नहीं छोड़ा। 5 जनवरी 1972 को उत्तर प्रदेश के हापुड़ जिले के फगौटा गांव में जन्मे मनीष सिसोदिया ने शुरुआती पढ़ाई गांव से पूरी कर उन्नीस सौ तिरानवे में भारतीय विद्या भवन से जनसंचार में डिप्लोमा किया था। उसके बाद उन्होंने पत्रकारिता शुरू की। रेडियो के लिए सिसोदिया ने एक कार्यक्रम को होस्ट भी किया था। उसके बाद वो एक निजी चैनल में काम करने लगे। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में इनकम टैक्स अधिकारी रहे अरविंद केजरीवाल ने भ्रष्टाचार से परेशान लोगों के लिए परिवर्तन नामक एक एनजीओ बनाया। इस संस्था में पीड़ित अपनी शिकायत दर्ज करा सकता था। मनीष सिसोदिया ने इस पर एक स्टोरी की। इसी दौरान दोनों की दोस्ती हो गई और आगे चलकर यह दोस्ती इतनी मजबूत हुई कि हमेशा सिसोदिया केजरीवाल के दाहिने नजर आए। मनीष सिसोदिया टीवी की नौकरी छोड़ केजरीवाल के साथ हो लिए। वर्ष 2006 में केजरीवाल के साथ मिलकर सिसोदिया ने पब्लिक काज रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना की और दोनों ने मिलकर दिल्ली के झुग्गी झोपड़ी वालों की मदद के लिए तमाम काम किए। वर्ष 2011 में जब केजरीवाल ने अन्ना हजारे के साथ मिलकर भ्रष्टाचार के खिलाफ दिल्ली में आंदोलन छेड़ा, तो इस आंदोलन में मनीष सिसोदिया ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। वर्ष 2012 में आम आदमी पार्टी के गठन में भी सिसोदिया की अहम भूमिका मानी जाती है। मनीष सिसोदिया दिल्ली के पटपड़गंज से तीसरी बार विधायक हैं।
दोस्तों, अब आइए जानते हैं कि क्या हैं manish sisodiya पर आरोप जिसके चलते उन्हें जेल जाना पड़ा। जुलाई 2022 में दिल्ली के उपराज्यपाल ने दिल्ली की केजरीवाल सरकार की 2021 की आबकारी पॉलिसी की सीबीआई से जांच कराने के आदेश दिए। दरअसल केजरीवाल सरकार पर आरोप लगाए गए थे कि कोरोना महामारी के कारण शराब व्यवसाय में हुए घाटे का हवाला देकर केजरीवाल सरकार ने लाइसेंस फीस खत्म कर दिया, जिससे सरकार को 144 करोड़ रुपयों का घाटा हुआ। manish sisodiya पर आरोप लगे कि उन्होंने शराब कानून में बदलाव करके ठेकेदारों को फायदा पहुंचाया। ये भी आरोप लगे कि लाइसेंस देने में रिश्वत भी ली गई और पार्टी ने रिश्वत की इस रकम का इस्तेमाल पंजाब में चुनाव लड़ने के लिए किया। इन आरोपों और मिली रिपोर्टों के आधार पर उपराज्यपाल ने सीबीआई को पूरे मामले की जांच के आदेश दिए थे। 20 अगस्त 2022 को सीबीआई ने manish sisodiya के घर समेत कई ठिकानों पर छापेमारी की थी। इस दौरान सीबीआई को कई महत्वपूर्ण दस्तावेज हाथ लगे थे। उसके बाद उपराज्यपाल की सिफारिश पर सीबीआई ने एफआईआर दर्ज की थी। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो इसे शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।